दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से Longtermshares LTS में स्वागत है। आज शनिवार है, इस वजह से हम थोड़ा डिफरेंट वीडियो बना रहे हैं एजुकेशन पर्पस से, और आपको भली भांति ये समझ में आ जाए कि शेयर मार्केट में देखिए आपको भी अच्छी कंपनियां पता हैं, रखे भी हुए हैं, लेकिन पैसा नहीं बन पा रहा है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि पैसा आखिरकार कैसे बनता है। तो उसके बाद जब कोई भी स्टॉक आप लें तो उस पर बाकायदे स्वाध्याय करें, जो हमने बताया है उसको आप समझने की कोशिश करें। कभी-कभी जो थंबनेल होता है, हो सकता है कि जो हमारे वीडियो के संपादक हैं वो बनाते हैं, बट मोस्टली क्या होता है कि जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ कोशिश करता हूँ कि जो हमने मेंशन किया हुआ है उसके अंदर भी वो मैटर हो। लेकिन बहुत सारे लोग थंबनेल देख के और बस आगे बढ़ जाते हैं, फटाफट देख लिया कौन-कौन से स्टॉक सर ने बताए हैं। नहीं, कल का वीडियो भी आपने नहीं देखा, कल का वीडियो भी देखिए। कल उसमें मैंने एक अच्छे स्टॉक के बारे में जिक्र किया है, इसीलिए वहाँ पे आप मात खा जाते हैं। अब जैसे मैं एग्जांपल के लिए आपको बताऊं, आज से ठीक एक साल पहले एक कंपनी लिस्ट हुई तो हमने उस पर वीडियो बनाया, तो उसका थंबनेल क्या रखा था, पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि नया लिस्टेड शेयर गिरे और फिर डबल हो जाए। आप गौर कीजिए कि मैंने वर्ड्स क्या लिखे हुए हैं, आप भी जानिए और अपनी राय दीजिए। इसको बहुत सारे लोगों ने देखा और देखिए उस समय आनंद राठी वेल्थ लिमिटेड इस स्टॉक का नाम है और इसका जो, अ, स्टॉक प्राइस चल रहा था उस समय पाँच सौ सड़सठ रुपये, आज कितना चल रहा है अट्ठारह सौ बीस। आखिर जो हमारी शंका थी, फिर हमने कई वीडियोस बनाए थे, वो शंका क्यों उसमें जो है हकीकत में तब्दील हुई, तो ये सब रिसर्च करने का विषय होता है। ऐसे हमने बहुत सारे Stocks के बारे में जिक्र किया है समय दर समय। एक्चुअल में क्या होता है आपको ध्यान देना होगा, कुछ कंपनियां होती हैं जो लिस्ट होती नहीं भाग पाती। अगर आप उनके बिजनेस मॉडल को समझ गए तो समझिए कि वो एक अपॉर्चुनिटी भी होती है। इसी प्रकार से अगर आप देखेंगे Syrma S G S Tech, Syrma S G S Tech के अगर आप उस समय जब ये लिस्ट हुई थी आप देखेंगे फंडामेंटल्स वगैरह तो कुछ विशेष आपको R O E R O C नहीं दिखता है, लेकिन व्यवसाय में देख रहे हैं क्या वो ऐसे प्रोडक्ट ऐड कर रहे हैं, कौन सी ऐसी सर्विस ऐसी देने जा रहे हैं जो उस कंपनी को एक वैल्यू प्रदान करता है, भविष्य में अच्छी कंपनी हो सकती है। तो उस समय हमने वीडियो बनाया था, दो सौ छियासी का प्राइस था और आज ये चल रहा है करीब छः सौ अड़तीस का। तो एक साल में आपका पैसा डबल ट्रिपल दो गुना हो जा रहा है, ये क्या छोटी बात है। इसी प्रकार से आप देखिए हमने हरिओम पाइप्स के बारे में बताया था दो सौ रुपये के आसपास और आज इसका जो सी एम पी है छः सौ दस, करीब एक साल में ही तीन तीन गुना पैसा हो जा रहा है। लगातार तीन वीडियो बनाए थे हरिओम पाइप्स, अपोलो ट्राइकोट का छोटा भाई, इस छोटी कंपनी की पूरी जानकारी वीडियो में, Hari Om pipes small cap new listed stock, buyers line लगा के खड़े हैं, कहीं ना कहीं हम अंदर वो रीज़न बताते हैं, लेकिन लोग स्टॉक का नाम देख के भाग जाते हैं। जान लिया अच्छा स्टॉक के बारे में सर ने बताया, जो लॉजिक हम देते हैं उसको समझने की अगर आप कोशिश करेंगे। देखिए बहुत सारे अलग-अलग एक्सपर्ट्स होते हैं, कुछ लोग टेक्निकल अपने तरीके से लगा के वो पैसा कमाते हैं, कुछ लोग बिजनेस एनालिसिस करते हैं, कुछ लोग देखते हैं कि इस कंपनी का व्यवसाय क्या है, फ्यूचर में क्या ग्रोथ है, अभी क्या स्टॉक प्राइस है, किस प्राइस पे लिस्ट हुई है, वो सारा एनालिसिस करने के बाद हम आपके समक्ष जो कंपनी रखते हैं तो कहीं ना कहीं हम अपना मत रखते हैं। उसके बाद ये आपका अपना निर्णय होगा, आप अपने समझ से किस प्रकार से उस स्टॉक को पिक करते हैं। इसी प्रकार से देखिए आरवीएनएल करीब सत्रह रुपए की प्राइस पे था दो तीन साल पहले, आज देखिए करीब 170 यानी 10 टाइम्स से भी ज़्यादा ट्रेड कर रहा है। इसी प्रकार से चाहे I R F C रहा हो, हमने अभी दो हफ्ते पहले बताया था क्या आर आर काबिल भी पॉलीकैब या हैवेल्स या फिनोलेक्स केबल बन पाएगा, और साढ़े ग्यारह सौ के आसपास स्टॉक प्राइस था। वैल्यूएशन बहुत महंगा है, वैल्यूएशन शुरू से लेके आए, इसलिए उनको लिस्टिंग गेन विशेष नहीं मिला है आठ दस परसेंट के अलावा। लेकिन अब देखिए पिछले सप्ताह के ट्रेडिंग डेज में अगर देखा जाए तो पंद्रह सौ पार हो चुका है, इतनी तेज से भागा। तो इस तरीके से जो हम अलग-अलग कंपनियों के बारे में बताते हैं उस पर आपको अमल करना बहुत आवश्यक है। इसी तरीके से I R F C, I R F C पे देखिए हमने कितने वीडियोस बनाए, तो क्या यही शेयर रेगुलर इनकम देगा? डिविडेंड प्रेमी ज़रूर देखें, तब ये बीस से पच्चीस रुपए के आसपास झूला करता था। तो ये जो आज हमने वीडियो बनाया कि आखिरकार हम किसी स्टॉक को कैसे पहचानें, तो उसके लिए हम आपसे चर्चा करने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से देखिए आपको समझना है। बात यहाँ पे आ जाती है कि बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ लिस्ट हो रही हैं, हम मेन बोर्ड आईपीओस के बारे में बात कर रहे हैं, उन कंपनियों के बारे में नहीं जो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइज के तहत लिस्ट हो रही हैं, एनएससी या बीएसई के होते हैं। तो उस पर आप अडिग रहिए, एनालिसिस कीजिए, उसके बाद लगता है कि हाँ ये कंपनी चल सकती है। अगर आपका पैसा साल डेढ़ साल में डबल भी हो जाता है ना, तो समझिए कि आप मार्केट से भयानक पैसा बनाएंगे। अब उसके लिए हम क्या करते हैं, देखिए कोई भी कंपनी हमको लगी कि बढ़िया है, माइक्रो कैप कंपनियां तो दो दो तीन तीन महीने में डबल हो जाती हैं, लेकिन वो बहुत रिस्की हैं, उन पे इतना रिसर्च करने के लिए आपको मैटर भी नहीं मिलता। लेकिन जो वेल एस्टैब्लिश कंपनी है, जिनके प्रोडक्ट आप बाजार में देख सकते हैं, जिनको आप यूज़ भी करते होंगे कंज्यूमर कंपनियों के, तो होगा क्या कि बहुत सारे लोग कंपाउंडिंग को लेकर भ्रमित रहते हैं। मुद्दा क्या होना चाहिए, आप एक निवेशक हैं, आपका नाम ए है, आपके पास लिमिटेड पूंजी है, एक लाख हो सकता है कि इकट्ठा हो, उसके बाद आप हर महीने दस पंद्रह हज़ार रुपये ही आप मंथली इन्वेस्ट कर सकें और आप बड़े आदमी बनना चाहते हैं, तो उसके पीछे लॉजिक क्या होना चाहिए कि आपको ध्यान देना है कि आप किस प्रकार से पैसा बनाना चाहते हैं। अब जैसे हमारी बात करें तो मैं इतना रिस्क लेता हूँ, इतना रिस्क लेता हूँ कि कभी-कभी कोई कंपनी ऐसी मुझे पसंद आ जाती है तो आधा पोर्टफोलियो उठा के बेच के उसमें लगा देता हूँ, और मैं वो सारे प्राइस जो पोर्टफोलियो बेचता हूँ वो प्राइस नोट करके रखता हूँ, किस प्राइस पे किसको बेचा है। अगर इधर मुझे ज़्यादा मुनाफा मिला तो मैं उधर फिर बाइंग करूँगा, इधर प्रॉफिट बुक करके। कहने का मतलब है कि कोई कंपनी अगर आपको नज़र आ जा रही है, आपके पास पैसों का बंदोबस्त नहीं हो रहा, तो आपको पैसों का बंदोबस्त करना है। आपको तीन Stocks रखने हैं, पांच Stocks रखने हैं, दस Stocks रखने हैं। ज़रूरी नहीं कि जो मार्केट में यूनिवर्सल फार्मूला चल रहा है उसी पे आप चलें। आपको ये देखना है कि आप कितना रिस्क ले सकते हैं। हम तो यहाँ पे एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे सभी को एक अच्छी चीज़ें ही बताते हैं कि भाई देखिए दस पंद्रह Stocks का एक पोर्टफोलियो रखें, लेकिन बहुत सारे आप में से, हज़ारों लोगों में से कोई ऐसा भी व्यक्ति होगा जो चाहता नहीं सर आप पंद्रह Stocks मुझे ख़रीदने को कह रहे हैं, अब मुझे लगता नहीं कि मैं पाँच साल होल्ड कर पाऊंगा, मेरा ऐसा नेचर नहीं है, मैं बहुत अग्रेसिव हूँ, मैं क्या करूँ? अगर आप बहुत अग्रेसिव हैं तो आप देख लीजिए, कोई कंपनी का हाथ पकड़ लीजिए। अगर आपको लगता है उसका बिजनेस सॉलिड है, फंडामेंटल अच्छे हैं, प्रमोटर अच्छा है, उसके बिजनेस में फ्यूचर में बहुत ज़्यादा ग्रोथ है, पकड़ लीजिए उस कंपनी को। तो होगा क्या कि यदि आपने कोई स्टॉक एक साथ खरीद लिया, ऐसा मत कीजिएगा, किसी एक स्टॉक में आप निवेशित रहिए, कम से कम पाँच छः से ऊपर ही रखिए। फिर भी मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ आपको कि मान लीजिए किसी स्टॉक को आप घेर रहे हैं, उसमें आपने एक बड़ी पूंजी ये डाल दी एक लाख। अब आपको लगता है कि दस हज़ार रुपये पर मंथ, अभी ये भागा नहीं है, आप डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं, ये भर गया, अब ये डबल हो गया। सीधे आप अपना जो है पैसा ये वाला टैंक का पूरा निकाल लीजिए, इसको छोड़ दीजिए। यानी कि आपने एक लाख डाला, वो दो लाख हो गया। बहुत सरल शब्दों में बता रहा हूँ, दो लाख में से एक लाख माइनस करके अपना मूलधन निकाल लीजिए। एक लाख को भविष्य के लिए कंपाउंडिंग के लिए आप छोड़ दीजिए। आपका एक लाख लगा था, एक लाख निकल आया, एक लाख को छोड़ दीजिए उस कंपनी में, उसकी तरफ फिर ध्यान मत दीजिए, वो आपका नहीं है, वो आपकी किस्मत का है, उसको पड़ा रहने दीजिए। अगर उसको अमीर बनाना होगा तो आपको बनाता रहेगा, वो कंपाउंड होता रहेगा। लेकिन आपके पास चूंकि लिमिटेड पैसा है, बहुत कम पूंजी है, फिर आप, आप इस एक लाख को लेके कोई नए स्टॉक की खोज कर रहे हैं, हंट कर रहे हैं। ट्रेडिंग व्रेडिंग के चक्कर मत पड़िए, छोटे लोग ट्रेडिंग के चक्कर मत पड़िए। करोड़ों रुपए हैं आपके पास तो चार पाँच लाख की ट्रेडिंग करते रहिए, वो अलग बात है। फिर नए स्टॉक को आपने चयन किया, उसको पकड़ा, हो सकता है कि वो छः महीने में डबल ना हो, हो सकता है कि एक साल में डबल ना हो, हो सकता है कि दो साल में डबल ना हो, हो सकता है कि ढाई साल में तीन गुना सीधे छः महीने के अंदर हो जाए। वहां पे अपना पैसा निकाल लीजिए, निकालने के बाद बाकी का छोड़ दीजिए। इस तरीके से यदि आप करते जाएंगे प्रॉफिट बुकिंग का ये तरीका, क्योंकि आपके पास मात्र एक लाख है और कुछ मंथली आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन इस पैसे पे डिपेंडेंट ना रहें। ये फ्री होना चाहिए कि इसमें समय भी लग सकता है। आप StockMarket में पैसा डाल रहे हैं, आप कोई ऐसी चीज़ में नहीं डाल रहे हैं कि तुरंत उससे इनकम होनी शुरू हो गई है। आपने कोई डेयरी खोल दी दूध की तो भैया दूध बिकने लगा तो पैसा आने लगा, ऐसा पैसा नहीं होना चाहिए। आपको डालना है, अब आपको देखना है कि भैया कब हमारा जो है यहाँ पे पैसा डबल होता है। ये किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, ओवरऑल पोर्टफोलियो के बारे में नहीं चर्चा कर रहे हैं। पोर्टफोलियो तो देखिए है ही जो आपका, वो रहने दीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं नहीं रह सकता ऐसे जो लोग आम तरीके से निवेश करते हैं, मान लीजिए मैंने शेयर मार्केट में पैसा अपना बहुत ज़्यादा डाल रखा है और मार्केट क्रैश हो गई, मेरी वैल्यू हो गई सौ रुपये की चालीस रुपये, तो क्या मैं बेच दूंगा? बिल्कुल भी नहीं बेचूंगा। मैं देखूंगा कि क्यों गिरा मार्केट और कब उठेगा। हाँ, हो सकता है कि उस समय मेरी हालत ऐसी हो जाए कि मैं सक्षम ना रहूं कि जहां मैं वर्तमान समय रह रहा हूं, इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग कर रहा हूं, ऑफिस यूज़ कर रहा हूं, जिस बिल्डिंग में रह रहा हूं लिफ्ट चलती है, वो सारे लाइफस्टाइल मेंटेन ना कर पाऊं, तो मेरे अंदर वो क्षमता है कि मैं घास की रोटी खा के जी लूँगा। घास की रोटी खाने का मतलब ये होता है कि आप ऐसी परिस्थितियों में भी जी लेंगे, स्वस्थ रहेंगे, और जब अच्छा समय आ जाएगा तो आपका राजपाट वापस मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, किसी गांव में चला जाऊंगा, गेहूं आटे की रोटी खाऊंगा, दाल खाऊंगा, कच्ची घानी का जो तेल होता है उससे रात में दीपक के प्रकाश में मैं कुछ भी स्टडी करूंगा। वहाँ इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगी, चलेगा मुझे। हालांकि आजकल इलेक्ट्रिसिटी सब जगह पहुंच रही है, फिर भी इलेक्ट्रिसिटी अगर नहीं आ रही कोई बात नहीं है, खुले आसमान में सोऊंगा दिन भर। इस तरीके का एटीट्यूड होना चाहिए कि यदि बुरा समय आए तो हम कहीं ना कहीं सर्वाइव कर जाएं। हमें अपने राजाओं महाराजाओं से सीखना चाहिए कि जब बहुत सारे आक्रमणकारी आते थे, हमारे पे विपत्ति आती थी, ऐसी परिस्थितियों में रहना पड़ता था, घास की रोटी खा के रहना पड़ता था, जंगलों में छुप के रहना पड़ता था कि बुरा समय है, टल जाएगा, निकल जाएगा, अपने अच्छे दिन आ जाएंगे। तो इस तरीके का एटीट्यूड लेकर यदि आप निवेश करते हैं, इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, मुझे लगता है सब आपको शेयर्स पता है, आपको सब पता है, तरीका गलत है, समझ नहीं पा रहे हैं कि कैसे पैसा बनाएं आप। आपको लगता नहीं मैं माइक्रो कैप स्टॉक में निवेश करना चाहता हूं, लुट जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप कीजिए। हजारों में से लोग एक ऐसे भी शख्स होंगे जो ऐसा करने की सोचते होंगे, या फिर ऐसे बहुत बड़े जो दिग्गज निवेशक हैं जो आज अरबपति हैं, कोई ना कोई बना है इसी तरीके से। लेकिन वो देखना है कि मार्केट में आप पैसा डाल रहे हैं, उस पैसे की आपको आवश्यकता तो नहीं है, आप सर्वाइव कर लेंगे ना, आप खा पी लेंगे ना, जी लेंगे ना। अगर मान लीजिए छः चार पाँच साल मार्केट नहीं परफॉर्म करती है तो घास की रोटी खा लेंगे ना। इस तरीके का एटीट्यूड लेके यदि मार्केट में आप बड़ा पैसा बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। अदरवाइज मैं कहता हूं कि कोई तामझाम करने की जरूरत नहीं। हमने बहुत सारे ऐसे वीडियोस बनाए हैं, चाहे एसआईपी के लिए, चाहे IndexFunds के लिए, चाहे ETFs में निवेश कीजिए, अच्छे रिटर्न मिलेंगे आपको। पाँच दस साल पंद्रह साल में अच्छा पैसा बन जाएगा। अब किस प्रकार से आपको अध्ययन करना है, किस प्रकार से स्टॉक का, हम आपके समक्ष कुछ Stocks लाते हैं, दुनिया के और भी कई सारे यूट्यूबर्स आपके समक्ष Stocks रखते हैं। आपको क्या करना है कि कोई ना कोई स्टॉक को पकड़ना है। अब इसे हमने कल बनाया एक वीडियो एग्जाम्पल के लिए, असली रैली वाले तो ये आठ Stocks हैं, बाढ़ की तरह पैसा बहकर आएगा। लोगों ने आठ Stocks देखे एनबीएफसी के और निकल गए। नहीं, कल इन्हीं आठ Stocks में से हमने एक छोटी कंपनी के बारे में जिक्र किया है और डिटेल्स में वीडियो बनाया। लोग अगर उसको समझ गए और अपनी स्टडी कर लिए और उसमें पैसा झोंक दिया, ज़रूर पैसा बनेगा, डबल होगा, ट्रिपल होगा। इस तरीके से हम अलग-अलग समय-समय पे, अब जैसे देखिए डिफेंस Stocks पे हमने वीडियो बनाया था आज से 2-3 साल पहले बुल रन के आसपास, मोस्टली 8-10 में से 8 कंपनियों ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। तो जब चाहे प्राइवेट कंपनियां हो चाहे सरकारी कंपनियां हो, हर प्रकार की कंपनियां यदि अच्छी हैं तो पैसा बनता है, यदि शुरुआती दौर पे उनके बिजनेस में कुछ वैल्यू ऐड हो रही है। अभी देखिए हमने वीडियो बनाया था आर आर काबिल का भी। अब इसमें हम अपनी राय इसलिए खुल के नहीं दे पाते हैं कि वर्तमान समय जो वैल्यूएशन होता है ना, अन्य कंपनियों जो ऑलरेडी लिस्टेड प्लेयर्स हैं उनके मुकाबले बहुत ज़्यादा है। जिन्होंने मान लीजिए कि बड़े-बड़े एच एन आई होते हैं, भारी पैसा लगा के इसके I P O में जो आवेदन करते हैं, अब उनको कोई लिस्टिंग गेन मिला नहीं, ब्याज उधर चालू है, ब्याज से पैसा उठा के करते हैं, तो वो कहीं ना कहीं ऐसी ट्रिक लगाएंगे कि इतनी हाई वैल्यूएशन पे भी इसको भगाया जाए, और भगाने के बावजूद वो फिर धीरे-धीरे एग्जिट कर जाएंगे। या तो ये रणनीति हो सकती है कोई स्टॉक भागता है लिस्टिंग के बाद, या फिर ऑलरेडी कंपनी इतनी बढ़िया, इतना अच्छा व्यवसाय है कि जैसे पॉलीकैब इंडिया भी देखा जाए तो बहुत पहले महंगी थी, अब इतनी ज़्यादा उसकी जो है सेल्स हो रही है, इतनी ज़्यादा उसका प्रॉफिट निकल के आ रहा है कि स्टॉक प्राइस और अर्निंग पर शेयर का जो डिफरेंस है वो पी रेशियो में जो है या प्राइस टू बुक वैल्यू में थोड़ा सा एडजस्टमेंट हो गया, तो इस वजह से वैल्यूएशन वाइज वो ओके हो गई। तो इसी प्रकार से हो सकता है कि कुछ आने वाले क्वार्टर्स में अच्छी फाइनेंशियल स्थिति रहे आर आर काबिल की, तो जो भी अगर वैल्यूएशन भी है थोड़ा सा और डाउन हो जाए या वैल्यूएशन बाजार इसको और तगड़ा देता ही रहे, तो कुछ भी हो सकता है, कोई एग्जैक्ट नहीं बता सकता है किसी कंपनी में क्या हो जाएगा। लेकिन मोस्टली हम लोग एनालिसिस करते हैं बिजनेस को, बिजनेस देखते हैं धंधा क्या करती है, कमा रही है, अच्छा ठीक कमा रही है, भविष्य में कितना कमा सकती है, किस प्रकार के प्रोडक्ट्स ऐड कर रही है, क्या-क्या वायर्स एंड केबल्स ये सब चीज़ बना रही है, अच्छा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स है तो हो सकता है इस तरीके से बहुत सारी कंपनियां लिस्ट हो रही हैं, ध्यान उन पर भी देना आपका बहुत आवश्यक है ताकि भविष्य में बड़ा पैसा बन सकता है। Thank you for watching this video friends.